Hello friends, मैं हूँ अरजीन इस वीडियो में हम बात करेंगे Figure Drawing के बारे में मैं आपको बताऊँगा Figure Drawing की कुछ tips और हम समझेगे की Figure Drawing कैसे किसी action में काम करती है या फिर हम किसी reference से उसको कैसी catch कर रूपाते हैं तो जैसे आज Force वाली reference में ने रखी है जैसे इसका body का structure जो है किस तरीके से काम कर रहा है किस तरीके से वो action में है तो इन चीज़ों के उपर हम बात करेंगे सबसे पहले आपको gesture लेना है किसी भी drawing का जैसे आपने कोई भी figure उठाई है उसका जैसे इसका जो action है हम simple line से पहले समझते हैं उसके बाद हम इसका sketch बनाएगे तो इसको हम side देखो कौन सी आ रही है legs को stick figure जैसे हम बनाते हैं उस तरीके से आप इसको gesture में ले सकते हैं इसका पूरा body का structure ले सकते हैं इसमें आपको इसकी height का अंदाज रह जाता है कि figure कितने area में आ रही है कहां पर आ रही है और किस किस line को आप touch करके इसको बना सकते हैं जैसे यह torso का angle हो गया यहां पर shoulder हो गया तो यह चीज़ें आपको यहां पर पता चल जाती है तो कोई भी आप drawing बनाते हैं तो यह चीज़ थोड़ी सी important हो जाती है किसी चीज़ को समझने में असानी रहती है तो इस तरीके से आप एक form लई सकते हैं starting में और इसको बाद में आप double करनी है जानी कि आपको structure जो body का है main वो जहां पर ले लेना है उसके बाद मैं आपको बताता हूँ कैसे इसको full form में बनते है पहले वो ही angle है face का जो हमने वहाँ पर रखा है और आपको face के angles आपको portrait study में मिल दाएंगे ऐसे भी videos हैं मेरे पास काफी आपको चैनल में मिल दाएंगी और उसके बाद आपने यही चीज़ को note करना है जैसे line है तो इस तरीके से घुमती है पूरी जैने कि C type कुछ बनता है उसका तो ऐसे ही आपने ज़्यादा detailing में नहीं जाना लेकिन हलका सा उसको रखना है अपने अंदाजे में अपनी study में कि वो चीज़ है क्या तो सबसे पहले जलूरी यह चीज़ है कि आपको जितनी भी form आप simple कर सकते हैं जितनी भी आप form को समझ सकते हैं simple दरीके से उसको उतने ही simple line से simple stroke से सीखना है तो starting में यह वाला point हो गया आपका torso का उसके बाद आपने जैसे gesture point में जो चीज़ बनाई है वैसे ही leg move कर रही है लेकिन हम double बना रहे हैं तो इसमें confuse होने वाली कोई चीज़ नहीं है और आपको यह चीज़ आपने starting में जो line ली है वैसे ही इसको double कर रहे हैं तो यहाँ पे उसकी legs आ रही है जैसे उसने short लगाया है तो वैसे ही उसका जो figure है पूरा पीछे की तरफ जुका हुआ है और आगे की तरफ हैंड है हमें उसको देखे पता चल रहा है कि उसने short लगाया है right तो उसकी body की जो language है वो हमें feel करा रही है कि वो चीज़ जो है कितने force में है किस legs के उपर उसका ज़्यादा weight आ रहा है तो यह चीज़ यह normally देखने को मिल जाती है कोई भी आप reference पहले समझते हैं उसको तो यहाँ पे यह जो points बन रहे हैं gesture में वो ही चीज़ यहाँ पे अपने shirt में घुमानी है उसको देखना है torso के side घुम रहा है right तो जैसे यह point है उसका हलका सा यहाँ पे दिखता है यह जो shoulder है दूसरी side चला गया है वो हमें थोड़ा सा इस तरीके से दिखेगा और यह वाला point यहाँ पे हमें show हो रहा है यहाँ पे इसकी elbow आ गई तो उसके बाद यह पूरा form बन जाता है आपका hand का तो hand का जो भी action है जो भी आपको form है यहाँ पे थोड़ा सा आपको visible कर जिता हूँ आपको hands की अलग से भी study करनी होगी क्योंकि कोई भी जब action आता है तो वहाँ पे confusion बढ़ जाती है जब हम study में चलते हैं तो एक एक चीज की study करना इसलिए लाजम हो जाता है जैसे हम face बना रहे हैं तो पूरी body का face कौन से angle पे बन रहा है कौन से angle आ रहा है कैसे features बनेंगे यह आप portrait के angle में सीखते हैं जैसे यहाँ पे मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ जैसे यह point है यह मैं इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि जब भी आप study कर रहे हैं तो वहाँ पे अलग से करेंगे तो आपको sketching में problem नहीं आएगी जैसे यहाँ पे मैं पूरा face बना रहा हूँ यह वाला angle है जैसे nose यह वाले हलकी सी shade कर देते हैं यहाँ पे lips wall area आ गया तो यही चीज है वहाँ पे भी लेकिन थोड़ा सा उसका angle change है तो उसी चीज को हम वहाँ पे बना रहे है तो यह यहाँ पे हलका सा हम अपनी तरफ कर रहे है movement उसकी और जो shoulder है हलका सा face के उपर आ रहा है तो इस point को समझना है shoulder को यह point यहाँ पे touch करता है और यह वाली चीज फोल्ड जो हो रहे है अपने वाली side हो रहे है क्योंकि यहाँ पे यह चीज घूमती है उसका torso घूमता है तो यह belt वाला area आ गया और यह movement आपने अच्छे से देख लेनी है यहाँ पे elbow का shade लगा लते हलका सा तो यहाँ पे देखो थोड़ी सी depth देते ही उसकी पूरी form बननी स्टार्ट होगी है ज़्यादा हम detailing में नहीं जाते लेकिन थोड़ा सा में visible कर रहा हूँ इसलिए तांकि चीज़ों को समझने में असानी रहे आपको पता जले कि हम किस चीज को shade कर रहे हैं डल कर रहे हैं या फिर highlight दे रहे हैं तो वहाँ पे आपको पता चलता है कि क्या क्या चीज़े हमारी sketching में जरूरी रहती है अब यह हमारे पास legs का पूरा form पता है आपको कहां पे बन रही है क्या चीज़ बन रही है थोड़ा सा visible करते हैं जैसे fold आ रहे हैं उसके उस चीज़ को आपने देखना है उसके बाद उसका पूरा angle आपने पहले से बना रखा होगा तो आपको थोड़ी सी strong line से उसको cover करना है जैसे आपने बिल्कुल rough line में drawing करनी है पहले उसके बाद आप उसको finish करते हैं जैनि कि आपकी जो lining है वो dark to light चल सकती है या फिर उसमें hulky full की आप shade कर सकते हैं तो ऐसे अपने sketch को cover करना है तो ज़्यादा confused नहीं होना sketching में आपको बस line देखनी है कि कौन से line कौन से angle पर आ रही है तो वैसे ही दीरे दीरे उसकी study करनी है जैसे आपने ये force वाली figures बनाई है और action figures जिसको हम बोलते है तो उससे पहले आपको still figure बनानी होगी जैसे आपको बिल्कुल standing figures जो रहती है उसमें आपको पता चल जाता है कि face कितना है torso कितना है legs कितनी है जैसे हम दीरे दीरे उन चीज़ों के पर study कर रहे है तो ये चीज़ें पहले still रहती है दीरे दीरे ये चीज़ें हम add कर रहे है जो कि आपकी study में important है तो इससे थोड़ा सा sketch करना भी easy होगता है और आपकी जो sketching करने का तरीका है उसमें थोड़ा सा सुदार आता है आप sketching को अच्छे से कर सकते हैं जैसे आपकी line strong रहेगी तो आप जल्दी से sketch बना पाएंगे आपकी line हैं जल्दी चल रही हैं आप डरके काम नहीं करें तो quantity में बहुत ज़्यादा आप काम करते हैं और जितनी quantity आपके पास होगी उसके बाद वो सारी चीज़ें मिलके quality पैदा करती हैं तो आपकी sketching में quality बाद में आती है पहले आपके sketches काफी सारे हो काफी सारी sketching की हो उन में से कुछ चीज़ें आपको पता चलता है कि क्या क्या चीज़ें आपने कर रखी हैं क्या क्या चीज़ें आपने study करके देखी हैं कुछ चीज़ें नजर में होती हैं लेकिन उनको हम study नहीं कर पाते तो मेंली ये है कि आपको practically करना होगा थोड़ी सी मेनत और करनी होगी तो ये चीज़ें बड़ी असानी से बन जाती हैं जैसे हमने बिल्कुल असान तरीकी से ये sketch बनाया तो इसको बाद में हम detailing कर सकते हैं जितना आपका मन करें finish करने के लिए इतना वर काफी रहता है जब भी आप sketch करते हैं ऐसे base लगा के आप short सकते हैं तो वहाँ पे आपको एक balance का पता चल रहा है आपको proper sketching का पता चल रहा है तो ऐसे ही example एक और लेते हैं जैसी ये है तो ये भी एक action figure है इसको हम simple तरीकी से पहले देखना है वैसे ही idea लेना है जैसे हमने first time किया है अभी face का angle ले लिया है और उसके बाद आपने ये वर लाइन देखने किस तरफ इसका hand आ रहा है next से सीधा उसने hand किया हुआ है उसके बाद यहाँ पे उसका belt area और ये legs वाला point हो गया तो अभी देखो इस stick figure से हमें पता चल रहा है कि ये figure की form क्या होगी जैसे यहाँ पे hand हो गया यहाँ पे shoulder cut करते हैं उसके और इन चीज़ों को आप इस तरीके से देख सकते हैं और ये वाला point रह गया यहाँ पे आ गया ये यहाँ पे आ गया ये legs ये foot यहाँ पे बनते हैं और ये दीर दीर हम इसको gesture point में लेके आते हैं तो अभी जो action हमने catch किया है उसको आपने double करना है जैसे आपने पहले किया था तो simple तरीके से बता रहा हूँ सबसे पहले उसी चीज़ को आपने लेना है जैसे हमने face लिया था face का angle ले लिया है अभी ठीक है तो किस तरीके से हम बना सकते हैं face को round में नहीं बनाते हम यह portrait study में मैंने बताया है एक एक चीज़ आपको तो उसी से आपको पता चल जाएगा कि face के angles कैसे कैसे बनते हैं यहाँ पे neck और यह चीज, belt वाल area है यहाँ तक हमने cover करना है जैसे यह वाल लाइन यहाँ पे strokes ले सकते हैं सीधा the matrical foam को मैं ज्यादा line ने ले ले लगा रहा हूँ और simple सा foam एक लेते हैं इसको यहाँ तक और यह चीज यहाँ तक यह torso का एक angle है जैनि कि उसका जो front है वो थोड़ा सा tilt है हमारी वाली side थोड़ा सा तिर्शा दिख रहा है तो उसी चीज को आपने समझ के बनाना है जैसे one foot size दिख रहा है इसका तो यहाँ पे इसका है hand तो यहाँ पे shoulder और यहाँ से cut करके यह चीज टौर सो पीछे की तरफ जाता है यहाँ से shoulder start यहाँ पे थोड़े से muscle रहा उसके मैं आपको उसी तरीके से यहाँ पे बना के दिखा रहा हूँ जैसे यहाँ पे foreshortening बन रहा है उसका क्योंकि hand आगे की तरफ आ रहा है तो यह हमने belt area से cut करके देख लिया कि कहां तक आ रहा है यह चीज जेसर वाली line यहाँ पे थोड़ी से तरशी बनेंगी और यह वाला point जो है वो कुछ इस तरीके से राइट जैसे हैंड है उसके बिलकुल नीचे की तरफ जा रहा है तो यह थोड़ा सा foreshortening है यहाँ पे मैं आपको थोड़ा सा gesture point तरीके से बता रहा हूँ ताकि यह चीज जो बनाई हुई है हमने stick figure उसी के recording यह चीज बन रही है लेकिन यहाँ पे हम proper figure बना रहे है डबल बना रहे है उसको वहाँ पे single line gesture है यहाँ पे double line हो गया बस simple सी बात है तो यहाँ पे कोई भी fold बगएरा बनेंगे उसके जो भी है तो यह पैर का angle जो कि उसने दूसरी वाली side किया हुआ है जो अपनी वाली side है वो थोड़ा सा front का face है उसका पैर का और यहाँ पे थोड़ा सा foreshortening आती है और यह चीज हलकी सी पिछली वाली side जाती है जैसे यह hand है तो hand को हमने यह चीज देखनी है यहाँ पर और हलकी सी पीछे की तरफ जाके यहाँ तक आती है जानी कि अब जब भी sketch बनते हैं तो figure को comparison करना है कि उसके hand कहां से कहां तक आ रहे है या उसको torso कहां से कहां तक बन रहे है उसके बाद legs कहां पे आ रही है कहां प वैसे angles हम catch करते जाएंगे वैसे ही यह चीज़े हमारी catch में आती है उसके बाद जैसे यह hand है तो hand के angles आपने देखने है कि कोई चीज पकड़ी हुई है उसने और उसके बाद यह वाली point दिख रहा है आपको elbow तक दिख रहा है और इसको यहां से यहां तक बना सकते है राइ तो चीजों को बहुत ही simple तरीके से देखना है जहां पर मैं कोई भी confusion नहीं बढ़ा रहा हूं एक simple तरीके से हम study देख रहे हैं उसकी किस तरीके से उसने किसी चीज को पकड़ा हुआ है कैसा उसका torso आएगा कैसे उसका hand बन रहा है अभी जो hand का tricep है वो बिलकुल foreshortening में है थोड़ा सा हलका दिख रहा है तो face के त्रिव वो थोड़ा सा back side है तो उसका shoulder नहीं दिख रहा है यहां से राइट तो यह वाले points जो है आप detailing जितनी मर्जी कर सकते हैं लेकिन एक angle को अगर हम देखते हैं तो यह वाला points बन जाता है तो यहां पर कोई भी आप shade बगरा कर सकते हैं उसको बना सकते हैं अच्छे सी यह वाले muscles मतलब आपको starting में जो point है वो आपको stick figure करके समझना होगा या फिर आप boxes बना के भी समझ सकते हैं उसके बाद जब आपको action समझ आ जाता है तो उसके बाद कोई भी figure को आप ले सकते ह हैं किसी भी तरीके से उसको बना सकते हैं detailing का काम बाद में शुरू होता है हम इसको advance में sketching रखते हैं जो भी चीज़े हम करते हैं advance में इसलिए करते हैं क्योंकि कुछ चीज़ें आपको पता होती हैं कुछ चीज़ें नहीं पता होती जैसे अगर आप step by step figures बना रहे हैं तो ऐसे अगर आप एक एक चीज़ की study करके आ रहे हैं तो आपको यह चीज़ें बहुत ही असान तरीके से समझ आ जाती हैं अगर आप पूरी figure को लेके चल रहे हैं तो वही चीज़ें दीरे दीरे आपके सामने आती जाएंगी जो आपने study नहीं की जैसे यह hand का angle है वह ची रहता हूं तो यह भी एक अलग lesson रहता है इसका जैसे हैं तो इसका foreshortening यह चीज़ आ गई कि आगे को आपने यह देखना है cylindrical shape जो बनती है figure में वह कहां कहां पर कैसे किस तरीके से बनती है जैसे यह वाला points है नीचे की तरफ जा रहा है right तो यह वाली चीज आगे की तरफ आ रही है तो आपको इन चीज़ों को समझना है जैसे यह lines जो मैं लगा रहा हूं तो आपको पता चल रहा हूँ कि जो भी cylinder हमने बना है वो किस side जा रहा है कौन सा angle है इसका तो हर एक चीज को अगर आप थोड़ा सा ब्रीकी से देखेंगे तो बड़ी असानी तरीके से समझ सकते हैं आप किसी भी चीज को आप draw कर सकते हैं कोई मुश्कल काम नहीं है लेकिन आपको एक एक चीज को देखना होगा क्योंकि हर एक चीज की study है हर एक चीज का एक अलग syllabus बन जाता है तो आप उन चीजों को cover करके देखिए बहुत असान तरीके से ये बन जाता है figures जैसे आपको shape समझानी चाहिए cylindrical shape को आपको जानना होगा कि क्यों जूरूरी है किस तरीके से हम उसको असान तरीके से देख सकते हैं अगर आपको किसी भी sketch को किसी भी angle को असान करना आ गया तो आप बड़े अच्छे तरीके से उसको कर पाऊगे बोल्ड करना सीखना है आपको ब्रीकियों में starting में नहीं जाना आपको features add नहीं करना है यहाँ जैसे मैं figure study कर रहा हूं तो यहाँ पे मैं portrait study नहीं कर रहा हूं जो कि मैं features बनाऊं उसकी feelings बनाऊं इस पे ज अपर उसको action को ही पकड़ना है आपको features shading इन चीजों की जुरूरत नहीं है तो कभी भी आपने जो study कर रहे हैं उसके उपर focus लगागे करना है जैन कि अगर आप portrait कर रहे हैं तो portrait के अंदर features जो आते है light and shade आती है feelings add करनी है वो चीज़ी होती है figure study में आपको अगर action figure बना र क्या चीज मतलब बता रही है figure उसके बारे में सोचना है उसकी study करनी है तो यह हमने एक gesture point से लेके sketch ready किया है जो की action को catch किया है जो भी उसका किसी चीज़ को पकड़ने का style है या कोई भी चीज़ है तो उस तरीके से जैसे for example यह है figure हम इसको study करके देखते है force है इसमें अपने आपको एक balance किया हुआ है figure ने और एक pair उसका पूरा force shortening में है अगले वाला बिल्कुल अपनी तरफ आ रहा है वो लग force shortening में है यहाँ पर cylindrical shape के बारे में भी आपको बताऊंगा किस तरीके से यहाँ पर काम करते हैं पहले हम इसका action समझ लेते हैं जो भ एक sketch को बना के दिखाऊंगा कि जो भी study है वो पिछे भी हमने किये है वो ही simple तरीके से आपने अभी उस चीज़ को छोड़के directly कैसे करना है वो मैं आपको बताऊंगा जैसे कि face का angle हो गया उसके बाद यहाँ पर shoulder कि इसको simple कर रहे हैं बिल्कुल राइट जैसे elbow आगया यहाँ पर आता है उसका hand तो हैंड थोड़ा सा foreshortening में है foreshortening मतलब कोई भी चीज perspective में हमें दिख रही है यहाँ पर यह चीज़ है तो इसको थोड़ा सा cover करता हूं मैं थोड़ा सा इसको समझा देता हूं आपको कि यह चीज़ कैसे काम करती है जैसे हमने टॉर्सो लिया था तो टॉर्सो कुछ इस तरीके से घुमता है यहां पर और यह लेग्स यहां से अपनी तरफ आती है यहां पर कोशिश कर रहे हैं cylindrical शेप को समझने की मैं आपको थोड़ा सा इसके बारे में बताता हूं जैसे यह था ही है इसका यह वाला एंगल बन रहा है cylindrical shape राइट तो इसी चीज़ को apply कर रहे हैं हम इस side भी जैसे दूसरी leg इस side है यहां पर उसका कनी है और यहां से यह point बनते हैं तो यह आपको वहां पर जो fold दिख रहे हैं extra वो कपड़ा दिख रहा है आपको उसको चोड़ के आपने figure को समझना है कि कहां पर हमारा gesture point उसका action कैसे समझ सकते हैं तो जैसे यहां पर उसका pair आएगा राइट और जैसे उसने अपने आपको balance किया हुआ है ऐसे ही दूसरा pair थोड़ा सा दूसरी side जा रहा है थोड़ा सा perspective में है जैनि कि foreshortening में है और इसके pair का angle थोड़ा सा ऐसे है अब देखो action हमारे पास आ गया है पूरा राइट तो इसको आप किसी भी तरीके से बना सकते हैं अभी जैसे यहां पर face को में हलका सा angle दे देते हैं कि नो राइज लिप्स थोड़ इसी शेड करके इसको complete करते हैं यह चीज रख सकते हैं जानि कि आपको features बनाने की जूरत नहीं होती sketching में आपको angle समझना है आप हलकी सी वहां पर shade लगा सकते हैं बहुत simple तरीके से hairs हैं तो कोई जादा style यहां फिर hairs बनाने की जूरत नहीं है आप simply उसमें कोई shade दे सकते हैं जब भी आप ऐसी sketching कर रहे हैं तो कोशिस यह करनी है कि आपको visible रहे क्या चीज़ आप करना चाहते हैं आपकी study कहां पर है उसके ओपर focus करना है मैं यह चीज़ें rough इसलिए कर रहा हूं क्योंकि मेरा यहां पर motive यह नहीं है कि मैं आपको चैरा अच्छे से बना रहे हैं यहां फिर hairs बहुत अच्छे बना रहे हैं यहां फिर कोई और चीज़ इसमें elements डाल रहे हैं no हमें action पकड़ना है action figure बनानी है उसका balance को देखना है उसकी foreshortening देखनी है उसकी हरकतें देखनी है कि किस तरीके से moment आ रही है क्या हरकत है body में right तो इन चीज़ों को cover करना है यह बाद की बाते हैं यह जो fold बगएरा बन रहे हैं यह फिर कपड़े बगएरा कहां पर कौन सी चीज़ आ रही है यह बाद की बाते हैं तो आपको starting में वही चीज़ें पकड़नी है जो आपको करनी चाहिए focus आपका वहीं पर होना चाहिए right तो simple सोचना है simple तरीके से sketching करके देखनी है अभी जैसे हमारे पास जो points आ गए हैं वो हमारी body के gesture points है हमारी drawing के लिए geometrical form है और यह foreshortening में हमने इसको complete कर लिया है अभी detailing जो हलकी हलकी में लगा रहा हूँ वो extra work है उसकी ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती लेकिन यह कपड़े जब बना रहे हैं reference को देखके तो यह हलके से lining के अंदर कर सकते हैं नहीं तो आपको इनकी ज़्यादा importance नहीं है importance यह है कि हमारी जो body है वो काम किस तरीके से कर रही है उसका action क्या है तो इसकी detailing में आप जतना margin work कर सकते हैं आप charcoal में बनाईए आप किसी oil painting में बनाईए या फ्रेक्रालिक में बनाईए water color कीजिए वो एक अलग चीज है shading हलकी सी जो आप कर रहे हैं तो वो आपको values बिताती है colors की अगर ये white है तो हलकी सी हम shade कर रहे है sketching में थोड़ी सी depth देने के लिए थोड़ा सा उसको 2D 3D ये चीज़ें थोड़ा सा बाहर करने के लिए इनको उसके लिए आपको एक या दो tones की जरूट पड़ सकती है जो आप shading कर सकते है shading में hatching, cross hatching ये सारी style चल जाते है तो normally ये चीज़ को पकड़ना है कि आपका action figure क्या हो सकता है अपने जो draw किया है वो क्या चीज़ है क्यों कर रहे है study के बारे में अगर आप जितना clear रहेंगे उतनी ही study में जदा improvement आती है अगर हम 10, 12, 25 sketches बना रहे हैं तो उसमें हमें पता नहीं है कि हम किस चीज़ की study करने वाले हैं मैं figure study करने लगा हूँ लेकिन face पे अटका हूँ face की detailing में अटका हूँ तो मेरी figure drawing कहां पे जा रही है क्या चीज़ हो रहा है उसको मुझे कुछ नहीं पता चलेगा मेरी study कहां पे जाके रुक जाएगी तो आपको करना क्या है एक एक चीज़ को जो भी आप study कर रहे हैं के बारे में सबसे पहले clear होना है कि हम किस चीज़ की study कर रहे है इस वीडियो में हमने figures के action के बारे में सीखा है force के बारे में सीखा है तो हम उसी topic के उपर ही बात करेंगे वैसी ही figures बनाएंगे और वैसा ही work करके देखेंगे तो अपनी study के बारे में पूरा clear रहे है कि आप कौन सी study कर रहे है किस तरीके से कर रहे है उमीर करता हूँ इस वीडियो से आपको काफी चीज़े clear हुए होगी Thank you so much for watching this video